हेलो दोस्तों, welcome back to my youtube channel suraj patel education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक बैड न्यूज़ आई हुई है आप सभी के लिए। जो गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र है उन्होंने ये कहा है कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम होने चाहिए, फाइनल ईयर के exam cancel हो उसके रिलेटेड masu ने कहा हुआ था, shivsena ने कहा हुआ था, uday samant जी ने कहा था और हमारे CM महाराष्ट्र के uddhav thackeray सर ने भी अनाउंसमेंट कर दिया था कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट के एग्ज़ाम नहीं होंगे, कैंसिल करवा दिए जाएंगे। ये सिचुएशन को देखते हुए, covid-19 के सिचुएशन को देखते हुए उन्होंने कैंसिल कर दिया था, रद्द कर दिया गया था। लेकिन कल के दिन ही ट्वीट आया हुआ है, जो हमारे गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र है, जो यूनिवर्सिटी के कुलगुरु है, उन्होंने कहा है कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम रद्द नहीं होंगे, हम फाइनल ईयर के स्टूडेंट के एग्ज़ाम लेने वाले हैं। दोस्तों उन्होंने इधर ही देखिए ये जो लिखा हुआ है इसी में उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि वो परीक्षा लेने वाले जितने भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं exam cancel नहीं होगा। और उन्होंने CM जी को भी इधर लेटर लिख के दिया हुआ है कि जो इधर लिखा हुआ है CM, ठीक है, governor of state of cancellation of examination, की एग्जामिनेशन को लेके हम कोई भी कैंसिल नहीं करने वाले, हम फाइनल ईयर के स्टूडेंट के एग्ज़ाम लेने वाले हैं। ये उनके तरफ से लिखा हुआ लेटर है जो हमारे श्री uddhav thackeray सर को दिया गया है, बाला साहेब ठाकरे। ये देखिए इधर पूरा ये लेटर लिखा हुआ है। तो दोस्तों कहने का मतलब मेरे को तो ये नहीं समझ में आ रहा है कि इतने दिन से जब स्टूडेंट प्रॉब्लम में थे, उनका एक ही कहना था कि एग्ज़ाम ना लिया जाए, ना लिया जाए, उस समय गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र क्या कर रहा था? उस समय तो उन्होंने किसी भी स्टूडेंट के हेल्प करने के लिए सामने नहीं आए, ठीक है। स्टूडेंट को इतने प्रॉब्लम थे, स्टूडेंट के प्रॉब्लम के सपोर्ट के लिए भी कोई आगे नहीं आया। जो आए वो उद-, आ, अपने shivsena थे, मासूम थे, uday samant सर थे, इनको तो थैंक यू बोलना ही है बिकॉज इन्होंने सपोर्ट किया। लेकिन ये सपोर्ट करने के बाद अनाउंस कर दिया गया था कि एग्ज़ाम नहीं होगा, उसके बीच में इन्होंने आके कह दिया कि हम तो एग्ज़ाम लेने वाले हैं। मेरे को ये नहीं समझ रहा है कि ये स्टूडेंट के साथ क्यों खेलना क्यों चाहते हैं, इनको स्टूडेंट की प्रॉब्लम नहीं समझ में आ रही है, मेरे को ऐसा लग रहा है। अगर जब exam cancel करवा दिया गया था तो एग्ज़ाम नहीं लेना ही बेस्ट है ना दोस्तों। लेकिन देखते हैं कि अभी क्या होने वाला है, कैसे किस तरीके से ये क्या करने वाले हैं। और मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि हमारे जो श्री uday samant सर है उन्होंने इनको रीट्वीट भी किया हुआ है, उन्होंने इनके अगेंस्ट भी बोला हुआ है और सभी स्टूडेंट को सपोर्ट करते हुए भी दिखाई दिए। दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ और आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए कौन-कौन स्टैंड लिए हुए हैं और आपको करना क्या है। एग्ज़ाम हमने कैंसिल करवाने के लिए काफ़ी हार्डवर्क किया हुआ था, मैं आप सभी लोगों को सपोर्ट कर रहा था, लेकिन उसके बाद भी जब गुड न्यूज़ आई थी हमारे पास कि exam cancel होने वाला है, लेकिन उसके बाद गवर्नर जी ने हमें ये बताया कि हम एग्ज़ाम लेने वाले हैं। तो मेरे नेक्स्ट video में अब हमें करना क्या है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो गवर्नर जी ने कहा हुआ है अब उनसे कैसे बात मनाएं कि हमारे एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया जाए। तो दोस्तों फिर से मिलूंगा नेक्स्ट video में। अगर video अच्छा है तो दोस्तों चैनल के साथ मेरे जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं हर रास्ता आप लोगों को बताऊंगा कि हम फाइनल ईयर के स्टूडेंट के एग्ज़ाम कैसे कर, कैंसिल कर सकते हैं। और सिर्फ फाइनल ईयर के ही नहीं दोस्तों, अब बात तो आ जाती है एफ वाई एस वाई, चाहे वो बी कॉम हो, बी एम एस हो, बी एफ हो, बी बी आई हो, हर फील्ड के स्टूडेंट के एग्ज़ाम लिए जा सकते हैं इनके इस ट्वीट के बाद। तो चलिए दोस्तों हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट video में।